दोस्तों, एक्टर सतीश कौशिक ने हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में एक लंबा समय गुजारा था। उन्होंने मौसम मूवी से बतौर आर्टिस्ट डायरेक्टर अपने करियर की शुरुआत की थी। वो एक्टर भी थे और प्रोड्यूसर भी। उन्होंने अपनी कॉमेडी से लाखों करोड़ों लोगों का दिल जीता था। सबके चेहरे पर मुस्कान लाने वाले सतीश आज सबको रुलाकर चले गए। उनकी मौत ने सभी को झकझोर दिया है। किसी को भी यकीन नहीं हो रहा कि अब वो इस दुनिया में नहीं है। अपने पीछे वो बीबी शशि कौशिक और बेटी वंशिका के लिए करोड़ों की संपत्ति छोड़कर गए हैं। सतीश कौशिक ने बॉलीवुड में करीब तीन दशक बिताए। उन्होंने पूरी शिद्दत के साथ काम किया, फिर चाहे वो एक्टिंग करना हो या फिर मूवी डायरेक्ट करना हो। यही वजह है कि उन्होंने अपनी काबिलियत के दम पर करोड़ों रुपए की संपत्ति भी खड़े की। बताया जाता है कि साल 2023 में सतीश कौशिक की कुल नेटवर्थ 40 करोड़ रुपए थी। सतीश कौशिक ने बॉलीवुड में अच्छे दोस्त भी कमाए थे। anupam kher और अनिल कपूर उनके जिगरी यार थे। तीनों एक दूसरे पर जान छिड़कते थे। हर मुश्किल कदम पर एक दूसरे का साथ देते थे। वो कई फिल्मों में साथ भी नजर आए। सतीश कौशिक उम्र के इस पड़ाव पर आकर भी अपनी फिटनेस का पूरा ध्यान रखते थे। वो जिम में वर्कआउट करते थे। सोशल मीडिया पर भी खूब एक्टिव और एक्सरसाइज करते हुए अपने फोटोज वीडियोज डालते रहते थे। लेकिन अफसोस आज यह हमारे बीच नहीं रहे। तो दोस्तों, इनके लिए कमेंट में आर आई पे लिखना ना।